नमस्कार किसान भाई और मेरे साथियों, अतुल्य कृषि में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज के हमारे इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जैसे कि आने वाली गर्मी में हम जो है वह टमाटर की खेती किस तरह से करें, किस रणनीति से हम टमाटर की खेती करें जिससे कि हमको टमाटर के रेट में काफ़ी अच्छे रेट देखने को मिले। हम इसमें साथ ही बात करेंगे कुछ टॉप फाइव वेराइटीज़ के बारे में, जिन वैरायटी का चयन करने में आप लोगों को जो है वह उसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता कम देखने को मिलेगी, तापमान अधिक होने पर भी हमारा टमाटर जो है वह पौधा जो है सर्वाइव कर पाएगा, जल धारण क्षमता जो होगी काफ़ी अच्छी होगी। तो इस तरह से उसके काफ़ी अच्छी अच्छी प्रॉपर्टीज़ होगी जो कि हमारी गर्मी में टमाटर की खेती में हमको काफ़ी मदद करने वाली है। तो इन वैरायटी के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले साथियों, अभी जो हम वीडियो आप लोग आज देख रहे हैं, तो ये जो वीडियो है अभी ठंड के मौसम में सूट हो रहा है और ठंड में जो है वो काफ़ी ज़्यादा किसान भाइयों को टमाटर की खेती से लॉस देखने को मिल रहा है। आप इधर देख लीजिए, पूरा लाल लाल टमाटर है, टमाटर की तुड़ाई यहाँ भी नहीं हुई है। और इस एरिया में भी आप देखेंगे लगभग तो इधर भी अभी टमाटर की तुड़ाई बिल्कुल भी नहीं हुई है, क्योंकि अभी टमाटर का रेट जो है शुरुआती दौर से ही काफ़ी गिर चुका है। कई जगह पच्चीस रुपये कैरेट, सौ रुपये कैरेट, मतलब तुड़ाई का भी खर्च नहीं निकल पा रहा है, इस तरह से काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है। तो जो किसान भाई अभी टमाटर की खेती नहीं किए हैं और वो गर्मी में टमाटर की खेती करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी वर्थ इट होना चाह होने वाला है और सही भी रहता है। गर्मी के दिनों में चैलेंजेस थोड़े से ज़्यादा बढ़ तो जाते हैं, लेकिन गर्मी में टमाटर की खेती से हमको काफ़ी अच्छा मुनाफा देखने को मिलता है। पिछले साल टमाटर का रेट काफ़ी अधिक था, जिसकी वजह से तो ये समय के ऊपर डिपेंड करता है। अभी भी जैसे अगर कहीं पर अदर स्टेट में मौसम ख़राब हो जाता है तो फिर से टमाटर के रेट बढ़ जाएंगे और अच्छा रेट किसान भाइयों को देखने को मिल सकता है। लेकिन अभी जो है रेट काफ़ी डाउन है। आपके एरिया में टमाटर का कैरेट के हिसाब से क्या रेट चल रहा है, आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो अब चलिए हम बढ़ते हैं आगे वीडियो में। मुख्य हमारा वीडियो जो है उसमें आगे बात करते हैं। सबसे पहले आपको खेत की अच्छी गहरी जुताई कर लेनी है। उसके बाद फिर साथियों तीन से चार बार आप अलग अलग दिशाओं से जो है वो खेत की अच्छे से जुताई कर लेंगे। बेसल डोज में आप पर्याप्त रूप से खाद दे सकते हैं। खाद में हम इसमें ज़्यादा बात नहीं करेंगे, क्योंकि खाद जो है वो आप एक बार अपनी भूमि का परीक्षण करा लीजिए। मिट्टी परीक्षण कराने के बाद अगर आप जो है वो आपके ज़रूरतों के हिसाब से, आपके मिट्टी के, आपकी भूमि की ज़रूरतों के हिसाब से इसमें खाद देंगे तो वो आपकी उसमें खाद में बचत भी होगी और आपके लिए फ़ायदेमंद भी होने वाला है। तो इसलिए हम खाद में ज़्यादा बात नहीं करने वाले हैं। अब हम इसमें आगे बात करते हैं, जैसे कि गर्मी का समय होता है, गर्म हवाएं चलती हैं, तो उस समय हमको जो है वह स्टेकिंग यदि हम करते हैं तो हमको स्टेकिंग कैसी करनी चाहिए, तार मांस की बंधाई किस तरह से करनी चाहिए, रो टू रो डिस्टेंस हमको क्या रखना चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर जैसे कि हम सबसे पहले हमने भूमि का दिन बताया, उसके बाद फिर मादा जैसे आप बनाएंगे, मादे की से मादे की दूरी आप जो है वो इस तरह से देख सकते हैं कितनी है। यहाँ पर इन्होंने किसान भाई ने पाँच फीट लगभग रखा हुआ है, तो इस ठंडकता जो है वो अंदर बनी रहे, इस तरह से ये डिस्टेंस आपको ज़्यादा नहीं रखना है। पौधे से पौधे की दूरी भी आपको ज़्यादा नहीं रखनी, जैसे कि बेड टू बेड डिस्टेंस इस तरह से आप लोगों को रख लेना है। और हम इसमें अब आगे जैसे कि बात करें, आप लोगों को इसमें प्रॉपर ड्रिप और मल्चिंग में ही काम करना है।
अगर मल्चिंग आप नहीं भी करते हैं तो भी सही रहने वाला है, आप ड्रिप भी कर सकते हैं। यदि आप मल्चिंग करते हैं तो भी अच्छा है क्योंकि वो नमी को बनाकर रखता है। ड्रिप लगाना अनिवार्य है क्योंकि गर्मी के दिनों में पानी की समस्या होती है, उसमें हम टपक सिंचाई से यदि हम उसको देते हैं तो उसमें हमको काफ़ी अच्छा बेनिफिट देखने को मिलता है। उसके बाद फिर साथियों आगे हम इसमें बात करें कि आप जैसे तार बांस की बंधाई करेंगे तो तार बांस बंधाई के आपको ए साइज़ का, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप लोगों को क्लियर इधर दिखेगा, यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से आपको क्रॉस कैंची बना करके बांस की बंधाई करनी है और तीन रो आप लोगों को बांधना होगा। तो इस तरह से साथियों आप लोगों को तार बांस की बंधाई अच्छे से कर लेनी है, क्योंकि गर्म हवाएं जैसे चलती है तो वह शुरू में ही आपको प्रभावित करेगी, बाकी अंदर जो है ठंडकता बनी हुई रहती है। तो इस तरह से आप लोगों को इसमें तार बांस की अच्छे से बंधाई कर लेनी है। अब इसमें हम बात करें साथियों, जैसे कि गर्मी में टमाटर की बात करें, टमाटर में जो है वह मिनिमम 16 डिग्री टेम्परेचर यदि कम हो जाता है और तापमान 35 डिग्री से अधिक हो जाता है तो उस समय हमको इसमें पॉलिनेशन की समस्या देखने को मिलती है। फूल से फल सेट नहीं हो पाते, यदि कोई फल सेट भी हो गया कुछ इस तरह से छोटे साइज़ में भी रहते हैं तो ये भी झड़ जाते हैं। तो इस तरह से समस्याएं हमको देखने को मिलती है। तो आगे हम आगे बात करते हैं कि टॉप वैरायटी कौन-कौन सी होने वाली है। इसमें आर्या एक जो आता है, नुनहंस का आर्या आता है, एक वो वैरायटी जो है वो काफ़ी अच्छी रहती है। दूसरा हम इसमें बात करें राइनो जो आता है, हाइब्रिड सीड है, वो आता है चौथे नंबर पर। तीसरे नंबर पर हम इसमें बात करें साथियों जो है वह क्लॉस कंपनी का प्रीसी टमाटो आता है, जिसका हमने पूरा रिव्यू किया था, गर्मी में विजिट किया, उसका कैनोपी काफ़ी बेहतरीन था, जिसकी वजह से आ, आप कैनोपी अच्छी होने की वजह से ये जो टमाटर है वो झुलसता नहीं था गर्मियों में। तो गर्मी में वो सर्वाइव काफ़ी अच्छा करता था, उसका जो है वह ट्रांसपोर्टिंग कैपेसिटी जो थी वो काफ़ी अच्छी थी, छिलका मोटा था, तो इस तरह से उसकी कैपेसिटी जो है वह एक काफ़ी अच्छा टमाटर जो है वो काफ़ी अच्छी वैरायटी वो निकल कर आई थी क्लॉस कंपनी की। उसके बाद फिर दूसरे नंबर में किसान भाई काफ़ी अधिक पसंद करते हैं वो जो है वह साहो, साहो को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, जो कि सिजेंटा का आता है। साहो हमारे इधर छत्तीसगढ़ में धमधा एरिया में काफ़ी ज़्यादा जो है वैरायटी को पसंद किया जाता है। उसके बाद फिर पहले नंबर पे अभिलाष जो आता है उस वैरायटी को भी काफ़ी ज़्यादा किसान भाई लगाते हैं। तो इस तरह से साथियों टॉप फाइव वैरायटी है जिसका चयन करके आप जो है वह टमाटर की खेती करते हैं तो आपको उसमें अच्छा जो है मौसम होने पर और सभी सब चीज़ें अच्छी होने पर आपको काफ़ी अच्छी उसमें बेनिफिट देखने को मिलेगी। गर्मी के समय में जब आप आएंगे जब तो किसान भाई से हम इंटरव्यू के रूप में उनसे काफ़ी सारी जानकारियाँ गर्मी के टमाटर को लेकर के आने वाले समय में वीडियो लेकर के आएंगे। अभी के समय में टमाटर के काफ़ी ज़्यादा रेट गिर चुके हैं, तो आप उसको आप बताइए कमेंट नीचे करके कि आपके एरिया में टमाटर के क्या रेट चल रहे हैं, और साथ ही आप लोग बताइए कि आपके एरिया में जो है वह कौन से टमाटर को लगाते हैं गर्मी में। उम्मीद करता हूँ साथियों इस वीडियो में आप लोगों को बेहतर जानकारी मिल पाई होगी। अगर और कोई मन में सवाल है तो नीचे कमेंट कीजिए, हम उसका सवाल आंसर देने की कोशिश करेंगे। जल्दी मिलते हैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।